हम सबको ये आंखें बंद करेंगे। क्रूस का चिन्ह पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर, आमीन। धन्यवाद आबा पिता, धन्यवाद प्रभु यीशु, धन्यवाद पवित्र आत्मा। प्रभु यीशु, हम धन्यवाद देते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो आपने हम सभी को दिया है। आज विशेष तौर से धन्यवाद देते हैं परमेश्वर कि यहाँ पे मौजूद हर एक भाई बहन के लिए। आज वो यहाँ आए हैं तो वो अपने मर्जी से नहीं आए प्रभु, आप उसे यहाँ लेके आए हो, क्योंकि आप अगर वो यहाँ तक पहुँचे हैं तो बस क्योंकि आपका वचन कहता है बुलाए तो बहुत गए थे पर चुने हुए थोड़े ही हैं। तो हाँ प्रभु, अगर आज यहाँ पे वो आए हैं तो वो आपके चुने हुए हैं। मैं धन्यवाद देती हूँ हर एक भाई बहन के लिए। विश्वास करती हूँ प्रभु, आज जो भी इनके हृदय में सवाल है उन सारे सवालों के जवाब आप इन्हें देने जा रहे हो। और मैं अपनी आवाज़ को पवित्र आत्मा को सौंपती हूँ। मैं नहीं जानती सवाल क्या है, पर मेरा पूरा विश्वास है कि आप जानते हो। और आज मेरे द्वारा आप इन सभी के सभी सवालों के हर एक जवाब को देने जा रहे हो। हाँ प्रभु, आज यहाँ से कोई खाली हाथ नहीं लौटेगा, ये मेरा विश्वास है। धन्यवाद देती हूँ प्रभु, और ये सारे सेशन को आपके हाथों में सौंपती हूँ। आप ही इसे चलाइए, आप ही हमें सिखाइए। धन्यवाद देती हूँ और ये प्रार्थना करती हूँ मेरे स्वर्गीय पिता के इकलौते पुत्र प्रभु यीशु के नाम से, आमेन, आमेन, आमेन। हालेलुया। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। Hallelujah, hallelujah. कैसे हैं आप सब?
आशीर्वाद देते।
Praise God, thank you Jesus. जब ऐसे जवाब मैं सुनती हूँ मुझे बहुत खुशी होती है। तो सही शिक्षा मिलने के कारण आज जवाब बदला है, सो हम परमेश्वर को इसके लिए धन्यवाद देते हैं। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। मुझसे बात करेंगे ना सब लोग कि ये राधिका ने आपको बोला है क्या इससे बात नहीं करने का? <laughs> हालेलुया।
क्यों बोलेंगे?
<laughs> मैं जानती हूँ वो ऐसे नहीं बोलेगी। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। अभी मेरा आप लोगों से सवाल है, बिलीव को क्या बोलते हैं सिस्टर? बिलीव हिंदी में?
विश्वास।
अच्छा, उसको भी विश्वास ही बोलते हैं।
विश्वास, यकीन,
ओके, यकीन बोल सकते हैं ना हम लोग। भरोसा, भरोसा, हाँ, प्रेज गॉड।
भरोसा।
क्या आप यीशु पे भरोसा करते हो? हेलो, करते हो? पक्का?
हाँ, पक्का।
<laughs> पक्का। तो भरोसे का अर्थ क्या है?
ओके, तो विश्वास का अर्थ क्या है? भरोसा। <laughs> तो भरोसे का अर्थ क्या है? विश्वास। ये सही जवाब है। लेकिन भरोसा और विश्वास दोनों का अर्थ क्या है? हाँ? हालेलुया। अच्छा चलो वो उसको बाद में देखेंगे। अविश्वास का अर्थ क्या है?
विश्वास ना करना। विश्वास ना करना।
वेरी गुड, सिंपली विश्वास ना करना। तो विश्वास का अर्थ क्या है?
विश्वास करना।
मतलब क्या?
प्रभु पे हम सब विश्वास करते हैं।
तो मतलब क्या करते हैं?
विश्वास करते हैं।
मतलब क्या करते हैं?
भरोसा करते हैं।
तो मतलब क्या करते हैं?
प्रभु के वचनों पे चलते हैं।
आ, कोई तो कुछ तो बोला। क्या सिस्टर?
प्रभु के वचन पे चलते हैं।
Praise God. Believe, what does mean by believe? भरोसा करना मतलब क्या? यकीन करना मतलब क्या? विश्वास करना मतलब क्या? मतलब जो कुछ मैंने सुना है उसके अनुसार मेरा कार्य। ध्यान से सुनिए। अगर आज ये आप शिक्षा ध्यान से सुनोगे ना तो आज के बाद आपका जीवन कुछ और होगा। आमीन। भरोसा मतलब, यकीन मतलब, विश्वास मतलब जो मैंने सुना है उसके अनुसार मेरा कार्य। My action corresponding to the message I heard. जो मैंने सुना उसके अनुसार मेरा कार्य मतलब भरोसा। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। डॉक्टर का रिपोर्ट मिलता है, मान लो आप, मान लो एक, एक एक्स वाई जेड कोई तो व्यक्ति है, मान लो चलो मैं, मैं गई डॉक्टर के पास और मेरे को डॉक्टर ने एक नेगेटिव रिपोर्ट दे दिया कि भाई तुम्हारे शरीर में ये ये खराबी है। ओके, अब डॉक्टर ने तो एक ही बार मुझे कमरे में बताया, सही है, लेकिन जब वो कमरे से मैं बाहर निकली मेरा कार्य क्या हो गया? तुरंत मैंने सिस्टर पुष्पा को फ़ोन मारा और बोला, सिस्टर प्लीज़ मेरे लिए प्रार्थना कर दीजिए सिस्टर, मेरे को ये ये बीमारी है। अब मेरा कार्य कौन सा था? विश्वास का कि डर का? हेलो, कौन सा था? तो मेरा कार्य बताता है कि क्या मेरा मेरे ईश्वर पर भरोसा है या नहीं है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। शरीर में बीमारी है लेकिन वचन कहता है, एक पेत्रुस दो चौबीस में लिखा है, प्रभु यीशु के घाव से हम भले चंगे हाँ हो गए हैं। वेरी गुड, हम भले चंगे हो गए हैं। लेकिन मान लो वचन को तो मैं बोल रही हूँ, वचन को तो मैं बोल रही हूँ, प्रभु यीशु आपके घाव से मैं चंगी हो गई हूँ, आपके घाव से मैं चंगी हो गई हूँ, और दिन भर खटिया पकड़ के लेटी हूँ। अब ये कार्य क्या बताता है? जो बोला उस पर भरोसा किया कि नहीं किया? आ, अगर मैं भरोसा करती हूँ कि मैं चंगी हो गई हूँ तो मैं थोड़ी ना खटिया पकड़ के सोऊँगी, मैं तो उठ के मेरे सारे काम करूँगी, करेक्ट।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर मैं बोल तो रही हूँ लेकिन कार्य कुछ और है, तो मैंने किस पर विश्वास किया है? जो मेरा कार्य है वही मेरा भरोसा है। हालेलुया।
हालेलुया।
समझ रहा है? हेलो, आप लोगों को समझ रहा है? अगर मैं कहती हूँ कि मेरा भरोसा प्रभु पर है लेकिन मेरे कार्य उसके वचनों के खिलाफ वाले हैं, तो मेरा भरोसा उस पर है, प्रभु पर नहीं। कोविड आया था इधर? कोविड, कोरोना हुआ था इधर?
हम्म। हम्म। हाँ।
कोरोना के वक्त क्या हुआ?
सब डर गए।
<laughs> डर आया? अच्छा, झूठ बोलता है। <laughs> ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि जो प्रवचन कर रहा था उसमें भी डर आया।
सब में सब में डर आ गया।
आया कि नहीं आया?
सब में डर आ गया। डर आया।
अरे सब डर गए थे।
बंद हो गया।
जब मुझको हुआ, मुझमें भी डर आया। उस वक्त तो हम प्रवचन कर रहे थे, फिर भी डर आया कि कहीं अगला नंबर मेरा ना लग जाए। डर आया ना?
डर आया।
तो जब डर आया, अब मेरा कार्य क्या हुआ? भरोसे वाला कि अविश्वास वाला?
विश्वास।
हाँ, क्योंकि भरोसे वाला होता तो वो बोलता प्रभु ने तो लिखा है तुझे कोई महामारी छू नहीं सकती, तुझे कोई कीटाणु छू नहीं सकता। कन्फेशन कर रहे थे ना अभी आप लोग, वो WHITE BOOK से पढ़ रहे थे ना, कोई महामारी मुझे छू नहीं सकती, मेरा शरीर प्रभु यीशु का शरीर है, कोई कीटाणु कोई विषाणु मेरे शरीर को छू नहीं सकता, बोले थे ना।
बोले थे।
लेकिन कार्य क्या हुआ? डर के मारे सब अंदर, सब कुछ धो धो के ले रहा है, सब कुछ धो धो के। यहाँ, यहाँ तक कि सब्जी तो ऐसे भी हम धोते हैं, लेकिन वो चिप्स विप्स का पैकेट भी खरीदा ना तो उसको भी साबुन के पानी में धो धो के खाया है। सही है?
सैनिटाइजर मार मार के खाए।
सैनिटाइजर मार मार के, मार मार के खाया है। करेक्ट? तो अभी ये कार्य क्या बताता है? भरोसा है कि अविश्वास है?
अविश्वास।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु।
हालेलुया।
तो भरोसा मतलब मेरा कार्य जो मैंने सुना है उसके अनुसार, ओके। और अविश्वास मतलब जो वचन है उस पर विश्वास ना करना, मतलब अविश्वास। यहाँ तक समझा? हेलो, यहाँ तक समझा? अभी अभी ये मान लो, आ, मान लो आपके हाथों में या मान लो पैरों में, मान लो पैरों में मेरा पैर अभी जो दिख रहा है, मान लो ये हाथी के पैर के जैसा फूल गया। कैसे?
हाथी
हाथी के पैर के जैसा।
अभी वो लक्षण, वो सूजन बताती है कि मेरे शरीर में कुछ तो कमी, कुछ तो गड़बड़ हुआ है, क्योंकि ये नॉर्मल इंसान का पैर नहीं है, ये पैर बन गया हाथी के पैर के जैसा।
है।
तो वो सूजन, वो सिम्टम, वो लक्षण बताता है कि इसके शरीर में कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि पैर बन गया हाथी के पैर के जैसा। तो उसी तरह अविश्वास के भी दो लक्षण हैं जो हमें बताते हैं कि हम में अविश्वास है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। पानी चाहिए सिस्टर आपको? हा-, हालेलुया। आगे आ जाइए, इधर इधर पसीने छूट रहे हैं, आगे आ जाइए, आगे आ जाइए,
पीछे वो हमको नुकसान और पीछे चलिए ना, पीछे हो जाइए ना, सामने है ऐसे।
आंटी आप यहाँ यहाँ पे बैठ जाइए।
कम लगता है।
आइए आइए इधर आइए।
इधर नहीं लगेगा, वो सामने का है ना अभी।
उधर इधर नहीं लगेगा ज़्यादा, वो ऐसा सीधा है ना इसलिए।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु।
उधर नहीं लगेगा।
नहीं तो ऊपर बैठ जाइए,
हाँ जाओ, बैठ जाओ, बैठ बैठ जाओ,
हाँ ऊपर भी बैठ सकते हैं। तो इधर आ जाइए।
बैठो बैठो, कहीं भी बैठो, पर बैठो, सामने मत बैठो, इधर ही करो।
जल्दी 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 जल्दी।
काहे चक्कर आता है।
नहीं इधर कोने में बैठ जाओ।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु। सुनो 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 सुनो, क्या कह रहे थे हम लोग?
हाथी।
हाथी पैर बराबर याद रहा तुम लोग को। मैं कह रही थी अविश्वास के लक्षण है। कैसे पता चलेगा हम में अविश्वास है? हम बोलते तो है मुंह से, सिस्टर हम तो विश्वास करते हैं प्रभु यीशु पे, हम तो विश्वासी है, लेकिन समस्या आने पे हमारा रिस्पॉन्स, हमारी प्रतिक्रिया क्या होती है?
अविश्वास।
हाँ, हिलते हैं कि नहीं? अविश्वास के लक्षण है जो हमें बताते हैं कि हम में अविश्वास है।
नहीं है।
अविश्वास के लक्षण है जो हमें बताते हैं कि हम में अविश्वास है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। अभी वो लक्षण क्या है? सबसे पहला अविश्वास का लक्षण है डर। कौन सा? कौन सा? कभी किसी को डर लगा है? लगा नहीं है?
जी हाँ लगा।
सबको अलग-अलग चीजों से डर लगता है। कोई बोलता है मेरा गद्दी ना छीन जाए <laughs> उसका डर, करेक्ट? कोई, कोई, कोई बोलता है मुझे पानी से बहुत डर लगता है। कोई बोलता है हवाई जहाज में बैठने से डर लगता है। किसी को अंधेरे से डर लगता है। नहीं लगता इधर? करेक्ट? हालेलुया, धन्यवाद यीशु। तो अगर मुझ में डर है, इसका मतलब साफ है कि मैं अविश्वास में हूं। हालेलुया, धन्यवाद यीशु।
हम हर एक, हर एक किस्म, हर एक को अलग-अलग डर है, करेक्ट? अब क्या ये डर ईश्वर से है?
नहीं।
कभी भी नहीं। बाइबल लाए हैं? हाँ, खोलिए ए-, एक तिमोथी। सिस्टर मेरा फोन
इधर है सिस्टर,
आपको चाहिए क्या?
बाद में
अच्छा,
या ये चाहिए तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, मेरा वाला बाइबल उसमें
हालेलुया।
नीचे ही फ्रंट पे ही,
ये वाला,
वो वाला और वो दूसरा वाला भी, दोनों है।
धन्यवाद प्रभु यीशु। पढ़ना तो एक तिमोथी दो सात,
आप में से कोई खोलिए फटाफट, पढ़िए तेज आवाज में। पहला तीमुथि अध्याय,
नहीं नहीं, दो तिमोथी एक सात।
अच्छा दूसरा तीमुथि अध्याय एक वचन नंबर सात।
मिला? मिला नहीं मिला? दो तिमोथी एक का सात पढ़िए धीरे धीरे, हम सब इनके पीछे दोहराएँगे, ठीक है? हम्म,
ईश्वर ने हमें भीरुता का नहीं बल्कि सामर्थ्य, प्रेम तथा आत्मसंयम का मनोभाव प्रदान किया।
वापस से पढ़ना।
ईश्वर ने हमें भीरुता का नहीं बल्कि सामर्थ्य तथा प्रेम तथा आत्मसंयम का मनोभाव प्रदान किया।
यहाँ पे मनोभाव लिखा है, इंग्लिश में लिखा है Lord has not given us the spirit of fear, मतलब ईश्वर ने हमें भीरुता का नहीं बल्कि प्रेम, सामर्थ्य तथा आत्मसंयम का आत्मा प्रदान किया है, ऐसे कहता है वचन। तो ये डर भी एक आत्मा है, डर एक आत्मा है, डर एक आत्मा है। और वचन कहता है कि वो आत्मा ईश्वर ने हमें नहीं दिया है। तो अगर वो आत्मा ईश्वर से नहीं है, मतलब वो किससे है?
करेक्ट। किससे है? शैतान से है। मुझे जब भी डर लग रहा है, वो डर एक दुष्ट आत्मा है और वो ईश्वर से नहीं है, बल्कि वो है शैतान से। मैंने कुछ कुछ लोगों को कहते हुए सुना है, डर होना चाहिए, डर होना चाहिए, डर अच्छा है। सुने आप लोग? कोविड, कोविड में जब, अ, एक भाई जब रेलवे स्टेशन के अंदर आ रहा था, उस समय मास्क होना बहुत ज़रूरी था। सब जगह जाना है मास्क पहन के जाओ, है ना। तो ये भाई का मास्क थोड़ा नाक के नीचे था, ओके। तो वो जो सीआरपीएफ के जवान होते हैं ना, जो रखे, रखे थे स्टेशन पे निगरानी के लिए, उसने उसको क्या बोला, अरे भाई तेरा मास्क नीचे आया है, ऊपर कर, ऊपर कर, तुझे डर नहीं लगता? मतलब ये संसार ने उस डर को एक्सेप्ट कर लिया है, कबूल कर लिया है कि डर होना जरूरी है। लेकिन वचन कहता है डर दुष्ट है, शैतानी है, आत्मा है, दुष्ट आत्मा है, क्योंकि वो ईश्वर से नहीं है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। समझ रहा है? हालेलुया। तो डर अगर हमारे जीवन में है तो हमें उसको टॉलरेट नहीं करना है। टॉलरेट,
उसको लागू नहीं करना।
बर्दाश्त, मुझे उसको बर्दाश्त नहीं करना है। अगर मे-, मेरे अंदर कोई डर है तो वो एक दुष्ट आत्मा है, मुझे उसको बर्दाश्त नहीं करना है। हालेलुया, क्योंकि डर ईश्वर से नहीं है। बाइबल में अगर आप बाइबल पढ़ने बैठो तो कहीं तो जगह प्रभु कहता है कि डरो मत, डरो मत, डरो मत। कहाँ है? बहुत से जगह। इवन सबसे पहले डर का इस्तेमाल कहाँ पे हुआ है बाइबल में? सबसे पहली बार कहाँ पे हुआ?
जब पाप किया।
आ, उत्पत्ति अध्याय में आदम ने, जब प्रभु ने आदम को आवाज दी, आदम ने क्या कहा? प्रभु बोलता है ना, तू छुपा क्यों है? तो आदम क्या बोलता है? मैं डर गया। करेक्ट? वहां पे सबसे पहली बार उसने डर का उल्लेख किया है। तो वो डरा क्यों? वो कहता है क्योंकि हम नंगे हैं प्रभु, मैं डर गया तेरी आवाज सुनकर और मैं छुप गया। हालेलुया। तो जब जैसे ही आदम ने आज्ञा भंग की, मोड़ा ना नियम, आदम ने उसको फल नहीं खाने को बोला था लेकिन उसने खाया ना, तो मतलब ईश्वर की आज्ञा का उल्लंघन किया। जैसे ही ईश्वर की आज्ञा का उल्लंघन किया, उसमें क्या एंटर किया? डर आ गया। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। जैसे वचन कहता है, परमेश्वर के वचन को सुनने और सुनने से विश्वास आता है, रोमियो 10:17 में लिखा है, वैसे ही डर भी आता है सुनने और सुनने से। लेकिन क्या सुनने से? संसार के समाचार को सुनने से, सुसमाचार को नहीं।
संसार के समाचार को सुनने से क्या आता है? डर। जब कोरोना टाइम था, टीवी चलाते हो, टीवी पे क्या चल रहा था? कोई भी न्यूज़ चैनल खोलो, इधर इतना मर गए, उधर उतना मर गए, सही है? चैनल तो छोड़ दो, व्हाट्सअप, व्हाट्सअप है आपके फोन पे? व्हाट्सअप पे मैसेज आते थे? आते थे कितने मरे? हमारे मुंबई में तो आते थे कि फोन भी आता था ना, तो सबसे पहला सवाल होता था, तेरे बिल्डिंग में कितने मरे रे कोरोना से? बात भी हो रही है रिश्तेदारों की आपस में, तो टॉपिक क्या है? कोरोना। सही है, सब जगह कोरोना कोरोना कोरोना, जिसके कारण क्या हो गया था, हम लोगों में आ गया था डर। और सच्ची बोलूं आप लोगों को, ये कोरोना में जितने भी मरे ना, आधे जन तो डर के कारण ही मर गए कि अब मैं जब जाऊंगा अस्पताल, मैं जिंदा लौट के तो नहीं आने वाला हूँ, मेरे को भी लक्षण आ गया कोरोना का। और हमको भी कोरोना हुआ था, मुझको, मेरी माँ को, मेरे बहन को, सबको। और मुझको, मुझ में भी डर आया, क्योंकि हमको फ़ोन आया कि आपको आ, उस वक्त क्वारंटाइन करते थे हॉस्पिटल में, मतलब बंद कर देते थे एक कमरे में, बाहर नहीं जाना है। तो हमको क्या था, मुंबई में आपको एक कमरे में बंद कर देंगे, क्वारंटाइन कर देंगे, और हॉस्पिटल के एक कमरे में। और हमको कॉल आया कि आपका रिपोर्ट पॉजिटिव आया है, तो आपको जि, जितने भी हम लोग थे तीन जन, हमको बोला गया क्वारंटाइन होने हॉस्पिटल जाना पड़ेगा। और मुझ में डर क्या आया पता है, मैं बोली चलो मेरा तो छोड़ो, लेकिन अगर माँ को मैं लेके गई तो माँ की उम्र है, जाएगी तो जिंदा, लेकिन वापस जिंदा आएगी नहीं। और ये डर मेरे अंदर ऐसा एंट्री कर गया, मैंने बोला अब मैं जाने, मैंने जाने से मना कर दिया। मैं बोला मैं हॉस्पिटल ही नहीं जाऊंगी, ना मैं जाऊंगी ना मैं मेरे माँ को लेके जाऊंगी, जो होना है घर में होने दो, हम लोग नहीं जाएंगे हॉस्पिटल। क्यों? दिमाग में डर क्या बैठ गया, हृदय में, जाएगा तो जिंदा नहीं आएगा। क्योंकि वहां वैसे हो रहा था, जो भी अस्पताल जा रहा था वापस जिंदा नहीं आ रहा था। तो मुझ में वो डर आ गया। और उस वक्त धन्यवाद देती हूँ परमेश्वर का कि उस वक्त मैं वचनों में थी, मैं बैठ गई, प्रभु यीशु से बात करने लगी कि प्रभु मुझे डर लग रहा है, मुझे नहीं समझ आ रहा मुझे क्या करना है, क्या सही है क्या गलत है, मैं मैं टोटल ब्लैंक हो गई हूँ, मुझे मुझे बता मुझे क्या करना है। और उस वक्त प्रभु ने ये वचन दिखाया कि मैंने तुझे डर का आत्मा नहीं दिया। तू किसकी आवाज़ सुन रही है? अगर तुझ में डर है मतलब ये साफ है कि तू मेरी आवाज़ नहीं सुन रही है, तू शैतान की आवाज़ सुन रही है, जो बोलता है जाएगी जिंदा लेकिन आएगी नहीं जिंदा।
आ, और उसी वक्त मैंने रिपेंट किया, मैंने प्रभु से माफ़ी मांगी कि प्रभु मैंने तुझ पर अविश्वास दिखाया, क्योंकि तू तो कहता है कि तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा है तो कोई भी बुरी आत्मा का तुम्हारे शरीर पर कोई अधिकार नहीं, तो मैं रद्द करती हूँ इस कोविड के रिपोर्ट पे, उसको मेरे ऊपर कोई अधिकार नहीं। तो प्रभु ने मुझसे कहा तू जा रही है ना हॉस्पिटल, तू कोरोना पॉजिटिव है इसके लिए नहीं जा रही है, तू ज़रूर जाना हॉस्पिटल, लेकिन तू जाना और वहाँ पे जो लोग ऑलरेडी उस शैतान के जाल में फंसे हुए हैं उनको जाके मेरे वचन बताना और उनको भी वहाँ से छुड़ा के लाना। जब ये बात आई तुरंत मैंने मेरी माँ को बोला, बहन को बोला, बैग पैक करो, हम लोग हॉस्पिटल जा रहे हैं, क्योंकि मैंने जान लिया कि मैं कोविड पॉजिटिव बोल के नहीं जा रही हूँ उधर, भले ही मेरा रिपोर्ट दिखाता है लेकिन मेरा विश्वास मेरे प्रभु के रिपोर्ट पे है, जो बोलता है उसके घाव से तुम भले चंगे हो गए हो। तो मैंने बोला हम जरूर जाएँगे, लेकिन पेशेंट बन के नहीं, हम जाएँगे प्रभु की आर्मी बनकर, उसके सोल्जर बनकर, जो उधर ऑलरेडी फंसे हुए उनको वहाँ से निकालने के लिए। तो हम लोग गए और उस वक्त इधर मेला लगता है क्या? मेला लगता है, एक मेले में जैसा भीड़ होता है ना, वैसा भीड़ वो हॉस्पिटल के बाहर, और सब लोग बड़े-बड़े लाइन में लगे हुए हैं फॉर्म भरने के लिए, एंट्री करने के लिए, बहुत लंबी। जिधर मैं वो उससे एंबुलेंस से उतरी ना, उधर ही लाइन खड़ी खड़ी थी, इतना दूर गेट पे, और हम लोग को बोला गया लाइन में लगो। और मैंने बोला, you know, हम लोग लाइन में खड़े थे सबके अपने अपने बैग लेकर, और मैं उस प्रभु को बोल रही थी, प्रभु मैं यहाँ पेशेंट बोल के तो नहीं आई हूँ, तो मुझे इस लाइन में खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है, तू मुझे जिस काम के लिए लेके आया है वो काम मेरे से पूरा करवा, मैं अपने आप को तुझे समर्पित करती हूँ। और वहाँ पे आर एम ओ बोलते हैं उनको, जो डॉक्टर के असिस्टेंट डॉक्टर रहते हैं ना वो लोग, तो वो सबको लाइन में सही कर रहे थे, अ, ब-, जानकारी दे रहे थे कहाँ जाना है क्या करना है। और सडनली वो आर एम ओ, हमारी कोई जान नहीं कोई पहचान नहीं, वो हमारे पास आया और मेरी माँ को बोला, आंटी आपको लाइन में खड़ी रहने की ज़रूरत नहीं है, आप एजेड है ना, आप सीधा आगे जाओ और फॉर्म भरो। तो मेरी माँ ने बोला, लेकिन भाई मेरी दो बेटियाँ भी है। अच्छा दो बेटियाँ हैं, ठीक है उनको भी साथ ले लो। और हमको वहाँ पे लाइन में खड़ा रहने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, हम सीधा आगे गए, हमने हमारा फॉर्म भरा और हमको जो कमरा, एक हॉस्पिटल में एक कमरा अलॉट कर दिया कि आपको वहाँ जाना है। फिर हम हमको लेके गए, उस कमरे में छोड़ा। और सब लोग, अ, you know, जब हम फॉर्म भर रहे थे ना, सब लोग कंप्लेंट कर रहे थे कि क्या कमरे दिए हैं, साफ सफाई नहीं है, गद्दे नहीं है, लाइट नहीं चलती है, फैन नहीं चलती है। तो अभी मेरी माँ का दिमाग में क्या चल रहा है, हमको भी ऐसा ही सब मिलेगा लगता है अभी ऊपर जाके। लेकिन ध-, धन्यवाद प्रभु यीशु का, जैसे ही हम हॉस्पिटल के कमरे में गए ऐसा लगा कोई तो होटल के कमरे में आए हैं। हमारे लिए गद्दे भी थे, गद्दे बोले तो ऐसे नीचे गद्दे, गद्दे वाले नहीं, हमारे लिए तीन बेड थे।
हमारे लिए तीन बेड थे, हमको गद्दे नहीं, हमको बेड मिले। हमारा बाथरूम में टैब में पानी भी है, बिजली भी है, फैन भी चल रहा है, सब कुछ अच्छा है, साफ सफाई भी अच्छा है। मैंने प्रभु को धन्यवाद दिया और हम उस कमरे में रुके। और उसी रात, उसी रात मेरी माँ और मेरे बहन को बहुत उल्टियाँ होने लगी। और मैं बोली कि अभी मुझे क्या करना होगा अगर, अगर उनको इतनी सारी नॉन स्टॉप उल्टियाँ हो रही है और नीचे जाने भी नहीं देते थे क्योंकि हम लोग पॉजिटिव थे तो ऐसा खुला तुम लोग नहीं आ सकता है नीचे। तो उधर नंबर्स दिए थे, उनको कॉल करना है, लेकिन कॉल करने के बावजूद भी वो क्या बोले, जो दवाई दिया है ना उसे खाओ, लेकिन खाने के बावजूद भी ये उल्टियाँ कर रहे हैं जोर जोर से। यही WHITE BOOK, उस वक्त मेरे पास पुस्तक नहीं थी, मेरे मोबाइल में वो WHITE BOOK था, पीडीएफ। उसमें जो आप पढ़ते हैं ना चिंता और भय के संबंध में, पढ़े ना सवेरे, मैंने चालू किया जोर जोर से उसको पढ़ना। रात के दो बज रहे हैं, जोर जोर से पूरे आवाज में। और मेरी माँ मुझ पर चिल्ला रही है, तेरा दिमाग खराब हो गया है, इधर हम लोग उल्टी कर करके परेशान हो रहे हैं और तू क्या ये बड़बड़ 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 कर रही है। <laughs> क्योंकि उस वक्त मेरी माँ विश्वासी नहीं थी, मेरे घर में सिर्फ मैं विश्वासी थी। तो उनको चिंता क्या, उल्टी हो रही है, लेकिन मैंने चालू किया वो बोलना, क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार आत्मिक है। हम जो विश्वासी है, हमारी लड़ाई के हथियार आत्मिक है। जोर जोर से, जोर जोर से आंखें बंद कर दी, क्योंकि जब भी उनको देखता है मन में क्या आता है, अरे सिम्टम कोरोना का कहीं उनको कुछ हो ना जाए। लेकिन आंखें बंद कर दी और जोर जोर से बोलना चालू किया। वो बोलती है चुप हो जा, चुप हो जा, मुंह बंद कर, तेरा बाजू वाला क्या सोचेगा, क्या बड़बड़ कर रही है। मैं बोला जिसको जो सोचना है सोचने दो, मैं तो इसको छोड़ूंगी नहीं। और आधा घंटा मैं लगातार बनी रही, वाह, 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 जो आवाज आ रही थी ना, आधे घंटे बाद वो बंद हो गई। और देखती क्या हूं तो दोनों सोए पड़े हैं, दोनों सोए पड़े। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। परमेश्वर को धन्यवाद दिया और मैं भी सो गई। अब जब सवेरे मैं उठी, हमको सिर्फ दो बार नीचे लेके जाते थे, एक बार तो ग-, गोली देने, तब चेकअप होता था, और दूसरी बार हमको खाना देने को बुलाते थे, ले, लेके जाओ, नीचे रखते थे और लेके जाने को बोलते थे। तो जब हम लोग नीचे गए तो मुझे समय सिर्फ वो दो ही बार मिलता था, इधर ध्यान दो, वो दो ही बार मुझे समय मिलता था लोगों से बात करने का, नहीं तो सब अपने अपने कमरे में है ना, कहाँ से बात करेंगे। तो मैं सबको पूछती थी, आपको डर लग रहा है, डरो मत, मैं आपको कुछ देती हूँ, आप उसको पढ़ना। अभी वो परिस्थिति ऐसी थी कि सामने वाले को तुम जो कुछ भी दो वो लेने को तैयार है। क्यों? मरने से अच्छा तुम जो बोलो मैं करने को तैयार है, लेकिन मेरे को बचना है। करेक्ट? सबको वही था ना उस वक्त, भाई तू जो बोलेगा मैं करूंगा, बता क्या करना है। और वो जो सबका नंबर लेती थी, और मेरे पास वो बुक नहीं था, सबका नंबर लेती थी और मोबाइल में जो पीडीएफ है ना सबको भेज भेजती थी, पढ़ो पढ़ो इसको पढ़ो, इससे कुछ नहीं होगा, इसको पढ़ो इसको पढ़ो। जानना पहचान के वो लोग जितने भी दो जन मिले, तीन जन मिले, जितने भी मिले, सबके साथ मैंने वैसे करना चालू किया।
हमको बोला गया था सात दिन तुमको क्वारंटाइन रहना है। कितने दिन? सात दिन। लेकिन हमको डिस्चार्ज सिर्फ चार ही दिन में मिल गया। कितने दिन में? प्रभु को धन्यवाद। सिर्फ चार दिन में डॉक्टर ने हमको बोला आपके सारे रिपोर्ट अच्छे हैं, आप घर जा सकते हैं। मैंने प्रभु को धन्यवाद दिया। मैं, मेरी माँ और मेरी बहन, हम तीनों जिंदा वापस घर आए। हालेलुया। लेकिन देखो ये, ये शैतान कैसा है, देखो वचन कहता है शैतान गरजते हुए सिंह की तरह है, मुंह खोल के बैठा है कि किसको फाड़ खाऊं। करेक्ट लिखा है ना। अब घर आने के बाद पता है क्या हुआ दूसरे दिन, मेरी माँ को सांस लेने में तकलीफ होने लगी। अब क्या बोलेगा दिमाग वापस, कुछ तो हो रहा है तेरी माँ को, सही है ना। डर आने का चांस है कि नहीं? खास करके जब अपने करीबी लोगों को हम देखते हैं तकलीफ में, तब ज़्यादा डर आने का रहता है। खास करके माँ लोग पे जब कुछ होता है तो बेटियों का ऐसा धड़ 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 ऐसा होता है, सही है ना। तो जब माँ को देखा कि उसको सांस लेने को नहीं हो रही है, तुरंत हमारे फैमिली डॉक्टर को मैंने फ़ोन किया। जब मुझे कोरोना हुआ था वो यूएस में थे, लेकिन जब मैंने माँ के लिए उनको फ़ोन किया, उन्होंने कहा तुरंत तू हॉस्पिटल आ जा, नेक्स्ट डे मैं आया हूँ इंडिया वापस, मैं चेक करूँगा। तो तुरंत हमने गाड़ी बुक की, हम उसको लेके गए हॉस्पिटल। मेरे घर से वो एक घंटे की दूरी पे है उनका अस्पताल। हमारे फैमिली डॉक्टर के पास मैं उसको लेके गई। अब हम तीनों के रिपोर्ट में लेके गई थी और हम तीनों को उसने अंदर बुलाया। जब उसने हमारा वो क्या मशीन में डाल के सिटी स्कैन करवाते थे उस वक्त, जब वो सिटी स्कैन का रिपोर्ट देखा, उसने हमको बोला कि तुम तीनों अभी तक जिंदा कैसे हो? तो हमने बोला क्यों, क्या हुआ? तो उसने हमको दिखाया तुम्हारा लंग्स, फेफड़े, तुम्हारे फेफड़े 98% इन्फेक्टेड है कोरोना से, और तुम अच्छे खासे खासे इधर उधर घूम रहे हो। इस कंडीशन में या तो पेशेंट आईसीयू में वेंटिलेटर पे होगा या तो उसका पत्ता ऑलरेडी कट हो चुका होगा, लेकिन तुम तीनों उधर से इधर तक ट्रैवल करके आए कैसे? तो मैंने उसको वही बताया, सर अभी मेरे पास वर्ल्ड का बेस्ट डॉक्टर है जो है प्रभु यीशु, जिसके द्वारा हम भले चंगे हो गए हैं। मेरा प्रभु यीशु इतनी जल्दी ऊपर नहीं बुलाएगा, वो बोल रहा है ऊपर आके करेगी क्या, नीचे तेरे लिए बहुत काम है, तो इतनी जल्दी तो मुझे वो ऊपर बुलाने वाला है नहीं। और वो डॉक्टर भी हंसा, क्योंकि वो हर बार मेरे मजाक उड़ाते हैं, क्योंकि वो भी मैं, मैं एक ब्राह्मण परिवार से हूँ ना, तो वो भी उसी कैटेगरी से है, हमारे ही कम्युनिटी से है, तो वो मेरा मजाक उड़ाते हैं। लेकिन मैंने बोला तुमको हंसना है हंसो, लेकिन आज तो तुम्हारे सामने सबूत है ना। रिपोर्ट बोलता है 98% इन्फेक्शन है, लेकिन हम तो, हमको तो कोई तकलीफ नहीं हो रही, हम जिंदा है। तो ये ईश्वर की कृपा है कि नहीं? हालेलुया।
धन्यवाद यीशु। तो आपके पास दो चॉइस है, या तो डरो या तो अपने आप को, अ, विक्टिम बोले तो क्या victim, victim sister, victim mindset, एक, एक अपराधी की तरह अपने आप को देखो, एक हारे हुए इंसान की तरह देखो, या तो परमेश्वर पे विश्वास करो कि मेरे, मेरे हज-, मेरे दाहिने और हजार गिरे, मेरे बाईने और दस हजार गिरे, लेकिन मुझे कोई छू नहीं। वचन है ना। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। हमें कभी भी डरने की जरूरत नहीं। जब जब डर लग रहा है, जान लो, अपने कान खड़े कर लो कि मुझसे शैतान बात कर रहा है। एंटीना खड़ा हो जाना चाहिए कि ये आवाज ईश्वर की नहीं है, क्योंकि वचन कहता है डर का आत्मा उसने मुझे नहीं दिया। हालेलुया। जब हम, अ, छत्तीसगढ़ में थे, प्रवचन के लिए गए थे, उस, उस कलीसिया में तीन दिन का हमारा, अ, सेशन था। तीन दिन हमने प्रवचन किया और हम वापस अपने कैथेड्रल जो मेन चर्च है उधर लौट रहे थे। रात के ग्यारह बज रहे हैं। कितने? ग्यारह। और वो जो एर-, रास्ता है वो पूरा जंगल का रास्ता है। कुसमी, आप गए थे कुसमी में? पूरा रास्ता जंगल का है। और हम कितना बजे रात को ट्रैवल कर रहे हैं? ग्यारह बजे। एक और बहन मेरे साथ थी, मैं, वो बहन और ड्राइवर, हम तीनों। और सडनली आधे रास्ते में वो ड्राइवर हमसे कहता है, सिस्टर गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो रहा है। क्या बोला उसने?
गाड़ी का पेट्रोल खत्म।
और उसको फुल पसीना, क्योंकि वो, वो बोला कि अगर फादर लोग को पता चलेगा तो मेरे को तो पड़ेगी, क्योंकि हम लोग को लेने के लिए आया है तो टंकी फुल क्यों नहीं किया। तो बोला मैं भूल गया और अभी गाड़ी में का पेट्रोल ख़त्म होने को आया है। तो हमने उसको बोला हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। स्तोत्र इक्यानवे ग्यारह में लिखा है प्रभु ने हमारी सुरक्षा के लिए स्वर्गदूत दिए हैं। लिखा है ना? किसको दिया है? स्वर्गदूतों को। तो बस हमें अपना मुंह खोल के उन्हें आदेश देना है, बाकी काम वो करेंगे। तो हम दोनों बहनों ने हाथ पकड़ा और कहा प्रभु यीशु के नाम से स्वर्गदूतों आपको आज्ञा देते हैं, गाड़ी का पेट्रोल खत्म होने से पहले हमें पेट्रोल पंप तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आपकी। और हम दोनों अन्य भाषा में प्रार्थना करने लग गए। धन्यवाद प्रभु। आपको पता है क्या हुआ? अगले पाँच मिनट में गाड़ी पेट्रोल पंप पे। हालेलुया। कितना मिनट? और वो, उसका नाम बाबू भाई है, वो भाई इतना चौंक गया क्योंकि वो कहता है मैं यही का रहने वाला हूँ, इस जंगल में कहीं पर भी पेट्रोल पंप सिस्टर नहीं है, मैं नहीं जानता ये पेट्रोल पंप कहाँ से आ गया, और अगर आया भी है तो आज तक छत्तीसगढ़ में रात के सात बजे के बाद कोई पेट्रोल पंप खुला नहीं होता है गांव में।
रात के बज रहे हैं ग्यारह और ये कैसा खुला है मेरे को अभी तक समझ नहीं आ रहा है। और उसका आ ऐसा था, वो चौंक गया था वो कि ये कैसे हुआ। तब हमने उससे कहा हम दो नहीं हैं, हम तीन हैं, प्रभु यीशु भी हमारे साथ हैं। और उस दिन से उस भाई का विश्वास इतना तगड़ा हो गया था, जब भी हमको लेने को आता था बोलता था जय यीशु सिस्टर, हम तीन जन है ना। <laughs> हम लोग बोला हाँ तीन जन है। और वो भी हमको भी सिखाओ बोला, फिर उसको भी अन्य भाषा सिखाया था। तीनों जब मिलते थे, साथ में ट्रैवल करते थे, तीनों जन अन्य भाषा में प्रार्थना करके जाते थे। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। डर आपको लेके जाएगा मौत की तरफ, लेकिन वही विश्वास आपको लेके जाएगा जीवन की ओर। तो आपको चुनना है, या मैं डरते बैठूं। कभी-कभी होता है ना, बच्चे समय पे घर नहीं आए, डर लगता है, करेक्ट? अरे किधर गया, अभी तक नहीं आया। या पति, पति नहीं आया समय पे तो डर लगने लगता है, पता नहीं किधर पी के पड़ा होगा। होता है ऐसे, सही है ना? मैंने बहुत बहनें, बहनों को सुना है, सिस्टर ये पीता है, पीता है, इतना प-, पीता है कि इसको होश ही नहीं रहता है, घर आना कैसे है, समझता ही नहीं है, किधर तो पड़ा रहता है। फिर मेरा रात पूरा नींद नहीं आता है मुझे उस चिंता में कि ये किधर पड़ा है। होता है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। क्यों हमें डरना नहीं है? क्योंकि ये डर एक दुष्ट आत्मा है जो ईश्वर की ओर से नहीं है। हालेलुया।
हालेलुया।
देखो, डर अंदर घुसने के तीन द्वार है। कौन से? कितने द्वार है? कितने द्वार है? आंख, कान और मुंह। डर अंदर एंटर करने के गेटवे तीन, कौन से कौन से? आंख, कान और मुंह। एक, एक बहन थी, जब वो मिली वो बोली आजकल मेरा बेटा ना बहुत अजीब अजीब हरकतें करने लगा है, पता नहीं पहले ऐसे नहीं था, लेकिन अभी अभी ऐसे हुआ है कि बहुत गुस्सेल हो गया है, अजीब अजीब हरकतें करता है, बदल गया है बहुत। तो मैं, मैंने तो बोला कि ठीक है मैं उसके लिए प्रार्थना करूंगी। और जब उनके लिए प्रार्थना कर रही थी, पवित्र आत्मा ने वो इंस्पिरेशन दिया पूछने के लिए, और मैंने उनको पूछा क्या आपका बेटा हॉरर मूवीज़ देखता है क्या? वो बोली हाँ हम सब देखते हैं। कौन सा मूवी? हॉरर मूवी को क्या बोलते हैं?
भूत वाली
भूत वाली पिक्चर। <laughs>
डरावनी पिक्चर।
देखते थे आप लोग? कभी देखा है? हम तो देखते थे बचपन में। हाँ, इधर नहीं देखते? अरे मैं तो बहुत देखती थी, वो टीवी पे भी कौन से कौन से सीरियल आते थे ना, वो सब देखते थे भूत वाले। फिर हालत क्या होती थी, तभी तो बैठ के मजे से देख रहे हैं, फिर ला-, रात में सब लाइट बंद होने के बाद सुसु को भी जाना रहता तो मम्मी को उठा रहे, मम्मी चलना। <laughs> करेक्ट? तभी कुछ नहीं लगता है, लेकिन सब सो रहे हैं, अंधेरा है घर में, अब क्या होगा, किचन में जाने को भी हिम्मत नहीं हो रही है। वो सारा सारा पिक्चर तब याद आने लग जाता है। करेक्ट होता है? एंट्री किसने दी? तुमने खुद ने। करेक्ट? इसीलिए हम हर बार बोलते हैं सावधान बहुत होना जरूरी है कि तुम अपनी आँखों से क्या देख रहे हो, क्योंकि जो दिख रहा है वो भी डर पैदा कर सकता है। और उस जब बहन ने बोला कि हाँ सिस्टर हमारा परिवार तो डरावने पिक्चर है या सीरियल है हम देखते हैं, तो मैंने बोला सबसे पहले वो बंद कर दो, क्योंकि वही जड़ है तुम्हारे बेटे की ऐसी हरकतों के पीछे। हालेलुया। तो उस बहन ने टीवी का केबल कनेक्शन ही निकाल दिया, नहीं चाहिए हमको शैतान वाला कोई चीज़ घर में नहीं चाहिए। आज टीवी में सिर्फ यूट्यूब के द्वारा वो हमारे चैनल पर के टीचिंग्स चलाती है और कुछ नहीं देखती। जब कोविड का समय था, कोरोना था, न्यूज़ चैनल पे तो वही दिखा रहे थे ना, और हम भी बेवकूफ़ों की तरह घर में बैठ के दिन रात क्या देख रहे थे? वही देख रहे थे। तो डर आया कि नहीं आया? हेलो, आया कि नहीं आया? जो सुन रहे थे कानों से वही न्यूज़ चल रहा था, तो डर आया कि नहीं आया? परमिशन किसने दिया? मैंने खुद ने। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। मान लो मान लो कभी कभी इधर नहीं पता मुझे होता है कि नहीं, लेकिन कुछ कुछ गांव में मैं गई हूँ, वहाँ पे तो आके बताते थे। तो मान लो कभी ऐसा हुआ है क्या कि सवेरे सवेरे उठे हो और बाहर आए हो और देखते हो तो क्या तुम्हारे घर के दरवाजे के बाहर नींबू है, फिर उसमें मिर्ची रखा है, फिर उसमें कुछ लाल लाल डाला है, फिर पुड़िया में बांधा है लाल कपड़े में, कुछ हुआ है कभी ऐसे? होता है? तो वो देख के क्या होगा? क्या होगा? हालेलुया। लेकिन अगर जो पक्का विश्वासी है ना, वो बोलेगा ये क्या रखा है, चल बहुत बाहर धूप है, नींबू भी बहुत महंगे है, चल अच्छा हो गया नींबू मिल गया, उसी को लेके काट के मैंने नींबू शरबत बना दिया और पी गया। लेकिन जो डर रहा है क्या उसको वो अफेक्ट करेगा? जरूर करेगा। अगर तुम डरा है तो जो, जो भी कुछ चीज है वो तुम पर जरूर अफेक्ट करेगी। क्यों? क्योंकि तुमने अपने अंदर डर लाके ईश्वर पर अविश्वास किया है और खुद ने उस शैतान को अपने अंदर कार्य करने के लिए जगह बना के दी है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु।
हमारे आत्मिक पिता वो हमें बताते हैं, जब हम बैठते हैं उनके साथ वो बताते हैं, जब वो साउथ अफ्रीका जाते हैं प्रवचन करने के लिए, वहाँ पे हाईएस्ट सबसे ज़्यादा मात्रा में विचक्राफ्ट होता है, काला जादू सबसे ज़्यादा मात्रा में। और ए-, एक 500-200 की भीड़ नहीं रहती है, उनके लिए एक बड़ा स्टेज बनाते हैं जहाँ पे उनके सामने 20 से 25 हज़ार लोग बैठे हैं, बड़ा सा ग्राउंड, और फर्स्ट रो में सारे के सारे काला जादू करने वाले लोग, और उन्हीं के सामने बैठकर वहीं पर वो उनके खिलाफ काला जादू कर रहे हैं। लेकिन आज तक उनको कुछ भी नहीं हुआ। 25 सालों से वो वहां जाते हैं, प्रवचन करते हैं, सही सलामत लौटकर वापस आते हैं। आज तक उनको कुछ नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उन्होंने उस डर को अपने अंदर आने नहीं दिया। उन्होंने अपने आप को वचन से इतना भरा रखा है कि डर को उन्होंने अपने अंदर प्रवेश करने नहीं दिया। अगर वो डरते तो वो चीज जरूर अफेक्ट करती, लेकिन क्योंकि वो डरे नहीं, उनका विश्वास उस चीज से ज्यादा उस ईश्वर पर है जिस पर वो भरोसा करते हैं। वचन कहता है ना, जो तुम में है वो इस संसार में जो है उससे कहीं ज्यादा महान है। करेक्ट कहा है ना वचन में? तो मेरे अंदर कौन है? दुष्ट आत्मा की पवित्र आत्मा। मेरे अंदर कौन है? शैतान की प्रभु यीशु। और इस संसार में कौन है? शैतान। तो मेरे अंदर का प्रभु यीशु ये जो संसार में का शैतान है उससे कहीं ज्यादा महान है, और वो मुझे कुछ नहीं होने देगा। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। कभी-कभी आपके साथ ऐसा हुआ है, मेरे, मेरे लिए वो मेरे अंकल है, ओके। जब वो उनके साथ मैं गाड़ी पे बैठती हूँ ना, मैं एकदम बिंदास, मतलब कोई डर नहीं कि ये गिराएगा कि नहीं बोल के, इतना उन पे कॉन्फिडेंस है कि मुझे पता है ये मुझे गिराएंगे नहीं। तो मैं उनके साथ जब बैठती हूँ, मैं एकदम बिंदास बैठती हूँ स्कूटी पे या बाइक पे या, या उनके साथ जब गाड़ी में बैठती हूँ, कार में। और अब, अब मेरे पति पे वैसा भरोसा है कि ये ठोकेगा नहीं किधर भी, इतना भरोसा है कि मैं सो भी जाती हूँ कभी-कभी तो गाड़ी में, पता है वो चला रहा है, सेफली चलाएगा, कुछ नहीं होगा। करेक्ट? ऐसा आपके साथ भी होगा ना, कोई ना कोई तो होगा ना जिस पे एकदम भरोसा कि ये कुछ नहीं, इस, इसके साथ हूँ तो सेफ हूँ। करेक्ट? होता है ना, जब, जब मान लो रात का समय है, बहुत देर से आ रहे हो, अकेले चलोगे तो डर लगता है, यही पति साथ होगा तो डर लगता है क्या? नहीं ना, फिर तो एकदम बिंदास चल देते हैं ना। क्यों? क्योंकि उस पर हमारा भरोसा है।
हालेलुया। लेकिन एक इंसान से भरोसा रखने से अच्छा, इंसान का गारंटी नहीं है, आज साथ है कल नहीं होगा। कोई भी हो, पति हो, माँ बाप हो, भाई हो, बहन हो, कोई भी हो, आज है पता नहीं कल होगा कि नहीं होगा, करेक्ट। लेकिन ईश्वर कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा, वो कभी नहीं छोड़ेगा। माँ बाप छोड़ सकते हैं, पति छोड़ सकता है, भाई बहन छोड़ सकते हैं, रिश्तेदार छोड़ सकते हैं, लेकिन प्रभु यीशु आपको मुझको कभी नहीं छोड़ेगा। लेकिन उसके साथ चलते वक्त डरते हैं कि नहीं डरते हैं? बाइबल तो जानते हैं, पकड़ के बैठते हैं, पढ़ते हैं, वचन को सीखते हैं, लेकिन फिर भी डर आता है कि नहीं आता है? क्यों? क्योंकि अभी तक मैंने उसके प्रेम को जाना ही नहीं है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। कुछ समझ रहा है? अविश्वास का सबसे पहला लक्षण है डर। अगर मुझ में डर है, इसका मतलब ये साफ है कि मुझ में अविश्वास है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। प्रभु हमको क्या कहता है? हम उसकी भेड़े हैं, है ना? और अपने आप को क्या कहता है? चरवाहा कहता है, करेक्ट? क्यों? भे-, भेड़े को चरवाहा जब चराता है वो भेड़ों के पीछे रहता है, राइट? और भेड़े आगे रहती है। हाँ, ऐसा कभी भी नहीं देखोगे।
वो आगे के रहे।
वो हमेशा भेड़ों के आगे रहेगा और भेड़े उसके पीछे पीछे चलती रहती है। देखे हो कभी? और उसके हाथ में भी वो बड़ा सा डंडा होता है ना, देखा है? कि वो अपनी भेड़ों को पीटने के लिए? तो आ जो कुछ भी बुरा उनकी ओर आता है, ये खड़ा है डंडा लेके कि तेरे को पहले मेरे डंडे का सामना करना पड़ेगा, तेरे को पहले मुझसे गुजरना होगा मेरी भेड़ों तक पहुंचने के लिए। और किसी की हिम्मत नहीं होती उसकी भेड़ को छेड़छाड़ करने की, क्योंकि ये उनके आगे खड़ा है। कोई भी जंगली जानवर अटैक करे तो ये सबसे उसके साथ भिड़ जाता है सबसे पहले। क्यों? उस भेड़ को बचाने के लिए। सही है? हालेलुया। उसी तरह अपना पि-, हमारा पिता परमेश्वर प्रभु यीशु अपने आप को कहता है मैं तुम्हारा चरवाहा हूँ। तो मतलब क्या? मतलब मुझे ये क-, देखना है मेरी विश्वास की आंखों से, मैं जहां कहीं भी जा रही हूँ मेरे आगे मेरा प्रभु यीशु चल रहा है। कोई भी बीमारी, कोई भी दुष्टात्मा, कोई भी बीमारी या, या कोई भी बुरी चीज मुझे छू नहीं सकती। जैसे एक पिता, आपकी बेटियां हैं? कितनी है? एक है। तो खास करके पिता लोग हाँ, बहुत सिक्योर होते हैं अपनी बेटियों के लिए। सिक्योर मतलब उनका ऐसा है कि मेरे बेटी के सामने मैं ढाल बन के खड़ा हूँ, कोई भी बुरी चीज़ उसको छू नहीं सकती, मैं उसकी ढाल हूँ, पहला मुझसे गुजरना होगा। करेक्ट ब्रदर?
सावधान चौकन्ना रहते हैं।
हाँ, अगर देखोगे तो सबसे पहला फोन पिता का आता है, बेटी को जरा लेट हो गया तो किधर है? <laughs> करेक्ट ना? वो, वो अपने बच्ची के लिए ढाल बन के खड़ा है कि हर एक बुरी हु-, आती हुई चीज को पहले मुझसे होकर गुजरना है। हालेलुया। तो जरा सोचो कि इस धरती के माँ-बाप जो आप लोग हो, आप अपने बच्चों के लिए इतना बेइंतहा प्यार करते हो, अपने आप को उसके लिए आप आगे रख रहे हो, तो जो स्वर्गीय पिता जिसने हमको बनाया, क्या वो हमारी रक्षा नहीं करेगा? हेलो, नहीं करेगा? लेकिन उस पर विश्वास करते हैं क्या? नहीं। मेरा क्या होगा, मेरा कैसे होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा, मेरे पति का क्या होगा, बस इसी की चिंता में डूबे हुए हैं। लेकिन वो कहता है कि तुम्हें क-, डरने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारा चरवाहा, तुम्हारे सामने तुम्हारे साथ मैं खड़ा हूं, बस तुझे मुझ पर भरोसा करना है। और भरोसा मतलब हमने क्या सीखा? मेरा कार्य उसके अनुसार होना है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। और हमको कहा गया है भेड़े। आपको पता है भेड़ों, भेड़ों की खूबियां मालूम है? भेड़ आपने, मुझे नहीं पता, आपने, आप इधर फोटो भी नहीं है वैसा कुछ दिखाने के लिए। वो, वो भेड़ को प्रभु यीशु ऐसे नहीं पकड़ता, वो ऐसे उठाता है ना इधर कंधों पे। करेक्ट? देखिए अभी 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 प्रभु कहता है कि मेरे पास अगर सौ भेड़े हैं और उसमें से एक भी अगर गुम हो जाए ना, तो मैं वो सौ कर छोड़कर एक के पीछे चल दूंगा ढूंढने के लिए। सही है? और उसको ढूंढ के पकड़ के लाते वक्त वो कैसे लाएगा? कंधों पे उठा के लाता है। देखा है? हाँ। क्यों वो कंधों पे उठा रहा है? गोद में क्यों नहीं?
क्योंकि वो भटक गई थी।
तो कंधों पे क्यों?
क्योंकि उससे प्यार करता वो बहुत उस समय खुशी था।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु। सी सी सी, जब भेड़ भाग जाती है, ये उसको ढूंढ ढूंढ के पकड़ के लाता है। और, और वो भेड़ इतना चंचल है, मुझे पता है क्योंकि रांची में मैंने एक बच्ची, बकरी का बच्ची को गोद ले लिया और वो बच्चा मेरे इससे कूदी मार के भाग गया, इतना वो चंचल था। तब मैंने सोचा अच्छा इसके लिए प्रभु यीशु कंधों पे लेता है क्योंकि वो जानता है ये भाग जाएगा वापस। तो वो क्या करता है, दोनों पैरों को पकड़ा है ऊपर, अब भागने का कोई चांस है? हेलो, कोई चांस है? हमको वो क्या कहता है? भेड़। तो जब हम उससे दूर भागने लगते हैं, वो सबको छोड़ के वापस हमारे पीछे आता है कि मुझसे दूर मत जा, मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ।
मुझसे दूर क्यों भाग रहा है? और जब हम दोबारा उसको मिलते हैं, हम उसने हम हमको अपने कंधों पे उठा लिया है, ऐसे कल्पना करती हूँ मैं तो। जैसे जैसे आपने देखा है, एक बच्चा अपने छोटे बच्चे को, एक पिता अपने छोटे बच्चे को इधर बिठा के घूमता है, इधर होता है ऐसे? होता है? देखे? तो मैं भी वैसे ही कल्पना करती हूँ कि मैं जब गलत काम कार्य करती हूँ या प्रभु यीशु से दूर भागती हूँ, तो प्रभु फिर मेरे पास आके कह रहा है कोई बात नहीं, चल गलती हो गई ना, अभी भी मैं तुझसे प्यार करता हूँ। और अब वो गले नहीं लगा रहा है, कंधों पे बिठाया है। हालेलुया। हमको तो हमारे पापा बिठाते थे जब हम छोटे थे, बिठाते हो ना बच्चों को। तो क्या डरना है क्या आज से? डर शैतानी है, दुष्ट है। आप आपने कभी ऐसे किए हो आप लोग, आपके बच्चे को वो पलंग पे खड़ा करके बेड पे उसको बोलते हो आजा आजा, और आप दूर जाते हो, और वो क्या करता है, एकदम छलांग लगा देता है।
कूद जाता है।
करेक्ट? अब मेरे को बताओ, उसको डर लगता है क्या? हेलो, डर लगता है क्या? वो इतना कॉन्फिडेंस है कि ये मेरी माँ, ये मेरा डैडी मेरे को नीचे नहीं गिराएगा। आप कितना भी दूर जाओ वो कूदेगा, सही है ना? वो क्यों कूद रहा है? क्योंकि उसको आप पर बड़ा भरोसा है, उसको आपके प्यार पर बड़ा भरोसा है कि मेरा माँ, मेरा बाप मेरे को नीचे गिरने नहीं देगा। तो वैसा ही भरोसा हमारा होना है ईश्वर पर कि वो मेरा पिता मुझे कभी भी नीचे गिरने नहीं देगा। हालेलुया। धन्यवाद यीशु। कुछ समझ रहा है? हेलो, कुछ समझ रहा है? नींद आ रहा है? तो जो सो रहा है बोलो हालेलुया। ये सबका सब सो रहा है। मैंने क्या बोला अभी?
जो सो रहा है हालेलुया बोलिए तो सब सो रहा है।
<laughs> वो देखो बच्चा समझ गया। नींद आ रहा है? हेलो, नींद आ रहा है? तो हालेलुया क्यों बोले फिर?
हाँ, यही बात लड़का समझा रहा है हमको। यही बात लड़का समझा रहा है कि तुमको नींद नहीं आ रहा तो क्यों हालेलुया बोली।
आ, क्योंकि वो ध्यान से सुन रहा है। <laughs> बच्चा समझ गया। नींद आ रहा है? हेलो, आ रहा है? तो जो सो रहा है बोलो हालेलुया। अभी भी कोई तो बोला <laughs> हालेलुया। जग रहे हो? तो जो जग रहा है बोलो हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद यीशु। तो अविश्वास का पहला लक्षण कौन सा है? हाँ, और डर ईश्वर से है तो किससे है? शैतान से। अब अविश्वास का दूसरा लक्षण, क्या है पता है? वो हम सबको होता है, चिंता। हाँ, चिंता। कितने साल पहले आखिरी चिंता हुआ था? आखिरी बार चिंता कितने साल पहले किए थे? दस साल पहले?
रोज चिंता रहा।
हाँ सिस्टर,
कुछ ना कुछ तो रोज चिंता रहा।
हाँ ऐसे मेरे को लगा इधर के लोगों को चिंता होता नहीं है यार।
चिंता रोज ही रहता है कुछ ना कुछ तो।
पढ़ाई लिखाई नहीं हुई तो चिंता करेंगे पास पहले चिंता था अब।
हाँ? <laughs> हेलो, चिंता होता है?
और क्या।
चिंता होता है, हर रोज होता है, हर समय होता है, अभी भी हो रहा है।
हाँ। और रोज हर समय अभी
कब छोड़ेगी यार ये हम लोग को?
चिंता कबो नहीं छोड़ेगी।
<laughs> आज तो नहीं छोड़ूंगी, पहले ही बोल के रखा है इन्होंने, छोड़ना नहीं, आज पूरा सिखा के भेजना। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। चिंता शैतानी है, बोलिए दोबारा, चिंता शैतान। और एक बार,
चिंता शैतानी है।
और एक बार, बाजू वालों को बाजू वाले को हिला, हिला के बोलो, चिंता शैतानी है। हिलाओ हिलाओ बाजू वाले को, बोलो चिंता शैतानी है। समझे कि ना समझे?
बस करा के गिरा दे वो।
<laughs> हालेलुया।
हाँ, कब्बा का
जब जब मुझे चिंता हुई, मतलब मुझ में है अविश्वास।
प्रभु पर विश्वास।
ये दूसरा लक्षण जब जब हम में आया, इसका मतलब साफ है कि मुझ में है अविश्वास। हालेलुया, धन्यवाद यीशु।
हालेलुया।
मुझे बताओ, आपके पास गाय, बैल, मुर्गी है?
है बैल है, बैल है, मुर्गी।
है? अरे वाह, बहुत मालदार पार्टी है तुम तो। हाँ, गाय है, बैल है, मुर्गी है। ओके ओके, बकरी भी है?
बकरी भेड़ बकरी भी हाँ बकरी
अरे वाह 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 वाह। मुझे बताओ, तुम्हारी गाय, बैल, बकरी, मुर्गी, कुत्ता, क्या ये लोग कभी चिंता होती है इन लोग को कि मेरी मालकिन मेरे को सवेरे खाना देगी कि नहीं?
जरूर चिंता उन लोग को रहता, बैठे ताकती है कि आएंगे तो खाना दोगी भोजन दोगी।
चिंता होती है उन लोग को?
और
मैंने तो कभी नहीं सुना जानवरों को कि चिंता हो रही है आज मेरा मालिक देके, तो पक्का मालिक एकदम आलसी है अगर उसको चिंता हो रहा है तो।
बैठे बैठे तकबे करिए, भूख लगी समय हो जाता है, सहारा हो जाला और लोग।
क्योंकि जिसके पास जानवर है ना, वो हमेशा उनको समय समय पर जाके चारा देता है, पानी देता है, कभी कभी देर नहीं होता है, समय समय पर वो जाता है।
इसलिए उनको चिंता नहीं होती है।
नहीं दिया तो खूटा दौड़ी तोड़।
अरे हमारे हम मैं जब गांव-गांव जाती हूँ, लोग बोलते हैं, मैं पूछती हूँ, प्रवचन सुनने क्यों नहीं आया तुम? बोलता है, अरे बहन हमारा बैल को बांधना था ना, हमारे बैल को चारा जो देना था ना। मतलब उनको इतनी चिंता है उसकी कि प्रवचन सुनने भी नहीं आया।
लेकिन जानवरों को चिंता नहीं हो रही है क्योंकि उनको आप पे भरोसा है कि धूप हो, बारिश हो, जो भी हो, मेरा मालिक समय से मेरे को सब कुछ देगा। आपके छोटे-छोटे बच्चे, कभी ऐसा सुना है कि मान लो बच्चे आए हैं और पिताजी को बोले पिताजी मेरे स्कूल का फीस भरना है, ठीक है, और बच्चा चला गया। अब बैठ के उधर चिंता कर रहा है, यार मेरा बाप फी भरेगा कि नहीं भरेगा, भरेगा कि नहीं भरेगा, भरेगा कि नहीं भरेगा। बोलता है जब तक आंखों से बाप को फी भरता देख ना लूं मैं यकीन नहीं करूंगा। ऐसा कभी करते हैं बच्चे? बच्चों को आके बताना भी नहीं पड़ता है फी भरो। सही है? सही है?
सही है।
और बता भी दिया तो उसको मालूम है मेरा काम खाली बताने का है, मैंने बता दिया, आगे मैं कॉन्फिडेंट हूं कि मेरे पिता जाकर फीस जमा कर देंगे।
वो आएगा फिर।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु। देखो, परमेश्वर ने जब सृष्टि की रचना की, उसने सबसे पहले आदम को बनाया। सही है?
सही है।
सही है?
सही है।
फिर देखा, अरे आदम को तो प्यास लग गई, फिर उसने फटाफट फटाफट पानी बना दिया। फिर देखा आदम को तो भूख लग गई, फिर उसने फटाफट फटाफट पेड़ पेड़ पौधे बना दिए, खाना बना दिया उसके लिए। फिर उसने देखा कि आदम को सांस लेने को तकलीफ हो रही है, तब उसने ऑक्सीजन बना दिया। सही है?
सही है।
कौन सा बाइबल पढ़ते हो? सही है?
सही है।
हाँ, ऐसा कौन सा बाइबल है तुम लोग का?
सही है।
पहले आदम को बनाया फिर हवा को बनाया।
और बाकी चीजें
फिर बनाया उन्होंने।
आदम के बाद?
नहीं, सबसे पहले ये सब बनाए।
नहीं, आदम के पहले, आदम के पहले सृष्टि उन्होंने
जीव
तो सही है कौन बोला
बनाया।
जंतु पशु पक्षी खाने
फिर?
जी।
पीने को सबसे पहले बनाए।
पहले बनाया कि बाद में बनाया?
पहले
पहले तब आदम
हाँ,
फिर आदम हवा को बनाए।
और हव्वा को बनाए।
कौन सा बाइबल है आपका?
हवा पानी सब पहले बनाए।
सृष्टि की रचना पहले की कि नहीं?
हाँ।
आदम को लगने वाली हर एक चीज का निर्माण उसने पहले किया, फिर आदम को बनाया। पहले उसके लगने की हर एक चीज का इंतजाम ईश्वर ने किया, फिर उसको बनाया ताकि मेरे बच्चे को कुछ कमी ना रहे। हालेलुया।
हालेलुया।
तो सोचो, जिस ईश्वर ने आदम को बनाया उसी ईश्वर ने आपको और मुझको बनाया है। हम भी उसी के हाथों की रचना है, है ना? तो क्या वो हमारा ख्याल नहीं करेगा?
करेगा।
तो हम चिंता क्यों करते हैं? क्योंकि उस पर भरोसा ही नहीं। सही है, सही है कि नहीं?
सही है।
मैथ्यू में जाना, मत्ती, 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 मत्ती ना, मैथ्यू, मत्ती सिक्स, छः का छः खोलना, मत्ती छः,
हाँ, मत्ती।
सिस्टर उसमें दो है, एक रेड वाला भी है।
लॉक हो गया है। ओके, उस, इसमें भी है। मत्ती छः खोलिए।
छः।
हाँ, उसका इकतीस देखना क्या बोलता है। इकतीस,
इकतीस।
हम्म, पढ़िए।
इसलिए
इस सब दोहराएँगे वापस वापस।
इसलिए यह कहते हुए चिंता मत करो।
चिंता करो,
चिंता मत करो।
ए करो
चिंता मत करो।
करो
चिंता मत करो।
करो,
मत करो।
लेकिन हम तो करते हैं। करते नहीं हो तो वचन के अनुसार कर रहे हो क्या?
नहीं।
वापस से पढ़ना।
इसलिए यह कहते हुए चिंता मत करो, हम क्या खाएँ, क्या पिएँ, क्या पहने, इन सब चीजों की खोज में गैर यहूदी लगे रहते हैं। तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हें इन सभी चीजों की जरूरत है।
हाँ, वचन में साफ साफ लिखा है कि तुम्हें चिंता, ये कहते हुए चिंता मत करो, क्या खाऊं, क्या पीऊं, क्या पहनूं। रोटी कपड़ा मकान, चिंता होता है। हमारा जिंदगी हम, हमको सिखाया जाता है बचपन से, तू अच्छा पढ़, तू अच्छा पढ़, तू अच्छा पढ़। क्यों? सारा फोकस किधर है? संसार की चीजों पे। रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा मकान। सही है कि नहीं? हम हमारा सारा जिंदगी उसमें बिता देते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ पैसे मत कमाओ, वो जरूरी है, लेकिन आप आपके जीवन में प्रायोरिटी, महत्व किस चीज को दे रहे हैं?
कपड़े
हाँ, जिस भी चीज को आप अपने जीवन में महत्व सबसे ऊपर टॉप प्रायोरिटी देते हो, वो बनता है आपका मास्टर, आपका मालिक। फिर चाहे वो पैसा हो, चाहे पति हो, चाहे माँ बाप हो, या जो कुछ भी हो, जिससे भी मैंने प्रभु, जिसको भी मैंने प्रभु के ऊपर का स्थान दिया है, वो है मेरा मालिक और मैं हूँ उसका गुलाम।
हालेलुया। प्रभु कहता है इसलिए चिंता मत करो कि क्या खाओगे, क्या पियोगे, क्या पहनोगे, क्योंकि आगे क्या लिखा है उसको,
इन सब चीज़ों
इन सब चीजों की जरूरत
हाँ हाँ
गैर यहूदी का।
गैर यहूदी को भी
हाँ
करते हैं।
आगे वो जानता है लिखा है ना, थर्टी वन, थर्टी वन, इकतीस, वो जानता है।
तुम सबसे पहले
हाँ
ईश्वर के राज और उसकी धार्मिकता की।
दो यहाँ दे, यहाँ दो।
इसलिए जब परमेश्वर
हालेलुया, धन्यवाद यीशु। इसलिए यह कहते हुए चिंता मत करो, हम क्या खाएँ, क्या पिए, क्या पहने, इन सब चीजों की खोज में गैर यहूदी लगे रहते हैं। तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हें इन सब चीजों की जरूरत है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। हमें चिंता नहीं करनी है कि मैं क्या खाऊँगी, मैं क्या पीऊँगी, मैं क्या पहनूँगी। जैसे क्या आपके बच्चों को चिंता होती है कि क्या आप उनको कप-, पहनने को कपड़े दोगे कि नंगा ही रखोगे?
नहीं नहीं
चिंता होती है? कभी वो बोलते हैं अरे माँ मैं पंद्रह दिन हो गया नंगा ही घूम रहा हूँ, कपड़े तो पहना।
नहीं बच्चों को नहीं होती।
क्या कभी बच्चों को चिंता होती है आज मेरी माँ खाने को देगी कि नहीं?
नहीं माँ को होती है ना।
हाँ हाँ, इधर ही लफड़ा है। उसको पता है मुझे मांगने तक की जरूरत नहीं है माँ को, करेक्ट? आप बच्चे को बोलते नहीं, बच्चा खेल के आता है तो बोलते हैं अच्छा आ गया, चल बेटा हाथ मुँह धो ले, खाना खाने बैठ जा, नहीं बोलते?
बोलते हैं।
बच्चे को मांगने की जरूरत नहीं, माँ खुद से होकर उसे दिला दे रही है, टाइम टू टाइम दे रही है, करेक्ट? मैं देखती हूँ हमारी सिस्टर पुष्पा जॉनी के पीछे, जॉनी खा ले, जॉनी खा ले, जॉनी खा ले, लेकिन जॉनी कभी आके बोलता नहीं माँ दे देना माँ, कितने दिनों का भूखा रखा है मेरे को।
माँ तो पहले ही से खिला देती है।
आ, पहले ही से वो रेडी रखती है कि उसको पता है, वो जानती है कि जॉनी का ये टाइम है, जॉनी को इस समय पे भूख लगेगी, करेक्ट? सही है। अब माँ लोग हो ना, आपको आपके बच्चे को कब भूख लगेगी ये समय भी पता है, तो उस समय में सब कुछ रेडी रखता है, करेक्ट? <coughs> हालेलुया। उसी तरह ईश्वर आपकी हर एक जरूरत को जानता है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। हम, हम, हम जब पैदा होते हैं, पैदा होते ही संसार हमें क्या सिखाता है? सबसे पहला रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा मकान, करेक्ट? सही है कि नहीं? ये बेसिक जरूरत है, इसको पूरा करना ही है।
बच्चों को भी हम वही सिखाते हैं, अच्छा पढ़, अच्छा पढ़, अच्छा पढ़, अच्छा पढ़ेगा अच्छा नौकरी मिलेगा, अच्छा कमाएगा, फिर अच्छा छोकरी मिलेगा आगे जाके, है ना? <laughs> सही है ना? सारी संसार की चीजें उसे सिखाते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगी कि वो गलत है, नौकरी करनी है, कमाना है, लेकिन मेरा कहना ये है कि आप उनको क्या सिखा रहे हो, किस चीज़ को वो ज़्यादा महत्व दे।
अच्छी बात।
हम बच्चों को सिखाते हैं आशीर्वादों के पीछे भागो, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि वो आशीर्वाद किससे आ रहे हैं। जिस दिन हम जिससे आशीर्वाद आ रहे हैं उसके पीछे भागना चालू करेंगे ना, हमें मांगने तक की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद ब खुद आशीर्वाद चलकर हमारे पीछे आएँगे। हालेलुया। यही ये वचन कहता है। देखो क्या लिखा है, वापस पढ़ती हूँ। इसलिए ये कहते हुए चिंता मत करो कि हम क्या खाएँ, क्या पिए, क्या पहने। इन सब चीजों की खोज में गैर यहूदी लगे रहते हैं। जो विश्वासी नहीं है वो लोग को ये ची-, चीजों की चिंता होती है। आप तो अपने आप को विश्वासी कहते हो ना, हेलो कहते हो ना।
हाँ।
आगे वो कहता है तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हें इन सब की जरूरत है, तो मुझे क्या करना है। वो कहता है आगे वचन में, तुम सबसे पहले, तुम सबसे पहले ईश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहो। सबसे आखिर में नहीं लिखा है,
सबसे पहले।
सबसे पहले लिखा है। तुम सबसे पहले ईश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहो और ये सब चीजें तुम्हें यूँ ही मिल जाएगी। वो कहता है कि सबसे पहले मेरे राज्य के पीछे चलो, जो मैं कह रहा हूं उसके पीछे चलो, और तुम्हें लगने वाली हर एक जरूरत यूँ ही पूरी की जाएगी। मैं आपको कहूं, हमको सिखाया जाता है मांगो तो मिलेगा, करेक्ट? लेकिन मैं आपको कहती हूँ, अगर आप आपका रिश्ता ईश्वर के साथ मजबूत करोगे ना, वो दिन आएगा जब आपको मांगने तक की ज़रूरत नहीं, आपकी हर एक ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। क्योंकि ये मैंने अनुभव किया है। मेरे मांगने से पहले ही जो मेरी ज़रूरत है वो यीशु हर बार पूरी करता है, हर बार। मैं आपको बताती हूँ, पकड़ो राधा माँ, हम लोग अरुणाचल में थे, अरुणाचल, ओके। अरुणाचल प्रदेश में जब पहले दिन मैं पहुँची, बहुत ज़्यादा ठंडी, बहुत ज़्यादा, और हमको सुनिए सुनिए सुनिए, हमको खाने के लिए बिठाया गया एक घर में।
ये सुनो।
और वो जो जिन जिनके घर में हम खाने के लिए बैठे थे, उन्होंने हमको हर हरिण, हरिण बोलते हैं ना, हरिण, बी, बियर को, डियर को हरिण, हरिण पता है आपको क्या बोलते हैं उसको?
और
हिरन बोलते हैं।
हिरण, हिरण, हिरन का मांस रखा परोसा। तो अभी <laughs> मैं तो प्योर वेज फैमिली से थी, तो मेरे लिए वो कठिन हो गया। मैं बोला ये क्या है? तो बोला हिरन का मांस है, मैं खाएँगे ना? मैं बोला नहीं, हम, मैं तो नहीं खा सकती हूँ। तो फिर आप क्या खाते हैं? तो मैं बोला आप क्या, इधर क्या होता है? तो बोला आप चिकन खाते हैं? बोला हाँ ठीक है, चिकन तो खा लेते हैं। तो ओके ठीक है, आपके लिए चिकन बनाते हैं। तो हमको क्या सोच, जैसे हमारे घर में चिकन बनता है वैसे ही बनेगा। लेकिन उन सब के घरों में बीच में एक ऐसा चूल्हा रहता है बड़ा सा, और सब आजू बाजू बैठते हैं, तो हम भी बैठे थे। तो ये भाई ने क्या किया, गया बाहर, मुर्गी पकड़ के लाया और जिंदा मुर्गी वो आग में डाल दिया। अब वो मुर्गी बार बार भाग रही है, ये बार बार पकड़ के उसको ला रहा है और डाल रहा है। वो देख के हम लोग तो बाहर ही भाग गए, इसको जलते हुए हम नहीं देख सकते, वो चिल्लाए जा रही है और ये उसको भूजे जा रहा है। और फिर वो उसका पंख वंख निकाला बाद में। वो लोग मसाले नहीं इस्तेमाल करते, सिर्फ भूजेंगे और फिर उसको छिल के खा लेंगे, उसके साथ कुछ नहीं, सिर्फ कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, यही उनका खाना है। वो हमको उधर जाने के बाद पता चला। तो हमको बुलाया, सिस्टर खाना हो गया आ जाओ। इतना जल्दी हो गया चिकन बना के? बोला ठीक है जाते हैं। अंदर गए बैठे तो वही भुजा हुआ मुर्गी सामने रख दिया। फिर वो मुर्गी का हा-, हालत देख के हम लोग बोला हम लोग नहीं खा सकते, हम लोग को नहीं खाना है आज। तो उसको लगा फिर आप खाते क्या हो, ये भी नहीं वो भी नहीं। तो एक्चुअली हम लोग बोला अगर आपके पास सादा चावल होगा, राइस है, तो बोला ठीक है राइस तो है लेकिन हम लोग खाते नहीं। तो हम लोग बोला वो राइस ही सादा दे दो, उसके उसमें मे-, लाल मिर्च कूटा वो चावल में, सफ़ेद चावल में, और लाल मिर्च कूट के ऊपर डाल के नमक डाल के वही खा लिया। अब रात को सोते वक्त अंदर क्या चल रहा है दिल में, यार ये बैग में कपड़ों के जगह मैगी भर के लाते हैं तो इधर खाने को तो हो जाता, अच्छा हो जाता।
अच्छा हो जाता।
अब हमको क्या मालूम उधर ऐसा सिचुएशन है। और आपको पता है क्या हुआ, बस यही दिल में आया, मुंह खोल के हम लोग ने बोला भी नहीं था। हम सवेरे उठे, मुंह भी धोए, उन्होंने बोला नाश्ता करने को आ जाओ। अब हम सोच रहे हैं अब नाश्ता में पता नहीं कौन सा जानवर आएगा। और हम लोग बैठे हैं और वो भाई की बीवी ने लाके हम लोग को मैगी परोसा। क्या परोसा? अब आपके लिए आप सोचोगे इतनी सी बात, क्योंकि हम सिटी में रहते हैं, हमारे लिए वो बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाता है। लेकिन अरुणाचल में सब कुछ पहाड़ पे है। अगर उनको कोई भी एक चीज़ लानी है तो दो घंटा नीचे उनको चल के उतरना है, नीचे दुकान है वहाँ से लेना है और फिर वैसा ही चल के ऊपर जाना है। तो उनके लिए वो मैगी बहुत बड़ा बात था। लेकिन हमारे लिए धन्यवाद देती हूँ मैं प्रभु यीशु का, मुझे नहीं पता वो लोग कहाँ से लाए, लेकिन सवेरे हमारे लिए मैगी था। और सवेरे का नाश्ता भी हमने मैगी किया, दोपहर का खाना भी हमने मैगी किया, और रात का खाना भी मैगी ही किया, बोला और कुछ नहीं चाहिए हमको, हम इसी में खुश हैं। सो, जब आप सबसे पहले ईश्वर के राज्य के पीछे चलने लगोगे, बस दिल में ख्वाहिश आई और वो पूरी हुई, ऐसा, ऐसा दिन आएगा। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। मुंह खोल के बोलने तक की जरूरत नहीं पड़ी। ऐसा एक नहीं, हमारे साथ बहुत बार हुआ है कि कुछ तो हमारे दिल में आया और वो चीज़ पूरी हो गई। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। समझ रहा है? ठंडी लग रहा है? बंद कर दो, बंद कर दो।
नहीं लोग ठंड लग
कहाँ है रिमोट दीजिए। उधर उधर होगा सिस्टर, है बेड पे है, वहीं पर होगा।
उसी पे चढ़ के बंद कर दे।
है है है,
वाइट हाँ।
दीजिए। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। समझ रहा है? हेलो, समझ रहा है? तो चिंता करना है। आपका काम है सबसे पहले ईश्वर का राज्य और उसकी धार्मिकता, उसके खोज में चलो, बाकी सब चीजें यूं ही, यूं ही लिखा है ना वहां पे, यूं ही, यूं ही मतलब नो एनी हार्ड वर्क, पसीना बहाने की तुमको जरूरत नहीं है, यूं ही, ऐसे ही तुम्हारे जीवन में चीजें होना चालू हो जाएगा, बस यूं ही।
और धार्मिकता।
मेरा काम है सिर्फ उसके राज्य के पीछे चलना। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। लेकिन हम क्या करते हैं, उसका राज्य बाद में, पहला इधर संसार, रोटी कपड़ा मकान। देखो मैं हमेशा ये कहती हूँ, जब एक विश्वासी के जीवन में आशीर्वाद आता है ना, बहुत खतरनाक समय, बहुत खतरनाक। क्योंकि जब इस विश्वासी के जीवन में आशीर्वाद आना चालू होता है, वो विश्वासी आशीर्वादों के पीछे इतना पागल हो जाता है कि जिससे वो आशीर्वाद आया है वो उसी को भूल जाता है। नहीं होता है ऐसे? बहुत खतरनाक। जहां से वो आशीर्वाद आया है तुम उसी को भूल गए। हालेलुया। सच बोलो, उसकी याद कब आती है? या तो जब कोई परेशानी होती है, या तो कोई दुख दर्द है, या तो कोई बीमारी है, या तो कोई तकलीफ है। सही है? जब सब अच्छा चल रहा है उसकी याद आती है क्या? जब सब अच्छा चलता है हम बोलता है यीशु मैं भी छुट्टी पे हूँ, तू भी छुट्टी ले, आराम कर, आराम कर। जब मुझे कोई परेशानी होगी तब मैं तेरे पास आऊँगा, तब मेरी सुनना। कैसे स्वार्थी लोग हैं हम लोग। हालेलुया। नहीं होता है ऐसे?
जब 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 कहीं पे बुलाया जाता है हमको वचन सुनने के लिए, कितने जन आते हैं बताइए मुझे? बार बार फोन करके याद दिलाना पड़ता है, बार बार। यही मान लो कोई शादी का न्योता हो तो वो शादी वाले बार बार फोन करके बुलाते हैं क्या, भाई आ जाना, भाई आ जाना। हाँ?
बात करोगे
एक महीना पहले वो कार्ड मिला है शादी का, लेकिन बराबर उसी तारीख पे पहुंचते हैं कि नहीं? सही है।
हाँ।
और उस समय देर नहीं करेंगे, चलो चलो जल्दी चलो, समय पे जाना है।
तो वो पूरा परिवार के लेकर।
हालेलुया।
हालेलुया।
तो हम हैं स्वार्थी, सही है कि नहीं?
सही है।
लेकिन जिस ईश्वर ने बनाया है, आज सब हमारा सब कुछ अच्छा है, हमारे पास रहने को छत है, पहनने को कपड़ा है, हमारे हाथ मुंह अच्छे से चल रहे हैं, आंखों से सब कुछ दिख रहा है, कानों से सब कुछ सुन पा रही हूँ, मुंह से सब कुछ बोल पा रही हूँ, भर भर के आशीर्वाद है। फिर भी जो चीज़ नहीं है ना, उसी पे ध्यान जाएगा। करेक्ट? दस चीजें अच्छी है, लेकिन उसके लिए मैं धन्यवाद नहीं दूंगी, लेकिन एक चीज की कमी है, बस उसके लिए बार बार कोसती रहूंगी, प्रभु क्यों ऐसे, प्रभु क्यों ऐसे, प्रभु बोलता है ये तो देख तू, सही है कि नहीं? हालेलुया, धन्यवाद यीशु। कितनी बार हम लोग करते हैं कि सवेरे उठे और प्रभु को धन्यवाद दिया, प्रभु मैं धन्यवाद देती हूँ, आज का सूरज मैंने देखा, मेरे हाथ पैर सब सही सलामत है, मेरी आंखों से मैं देख पा रही हूँ, कानों से सुन पा रही हूँ, मुंह से बोल पा रही हूँ, सांस ले पा रही हूँ, धन्यवाद देती हूँ। बोलते हैं उठने के बाद, क्या झूठ बोलते हो? मैं आज तक ऐसे इंसान से नहीं मिली हूँ जो बोलता है, सिस्टर बोलते हैं सबसे पहले उठ के मैं चली किचन में, पति को भूख लगेगी, नाश्ता बनाना है, फिर बच्चे आ गए, फिर खेत का काम, फिर सब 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 कुछ हो जाए ना, चलो थोड़ा सा बाइबल पढ़ लेते हैं। और जब बाइबल पढ़ने बैठ जाते हैं तो संसार के दस काम याद आ जाते हैं, अरे ये तो छूट ही गया, अच्छा पहले वो कर लेती हूँ फिर आ जाऊंगी। फिर बैठते हैं, फिर कुछ ना कुछ याद आता है, ऐसे करते करते रात आ जाती है, फिर बोलते हैं अभी तो थक गई यार, ठीक है कल ही कर लेती हूँ।
वो बैठे उनको बता सही है सही है।
सही है कि नहीं?
और वही बताओ दिन में पूजा कर।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु। इससे पता चलता है आज हमारे जीवन में ईश्वर का स्थान कहाँ पे है। ब्रेक करेंगे ना, इसी को आगे सीखना है। हेलो, अभी तो शुरू किया है, सीखेंगे कि नहीं? कुछ सीख रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं? हालेलुया। तो अभी हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ठीक है, और ब्रेक में वापस आकर इसी को कंटिन्यू सीखेंगे, ठीक है?
ठीक।
हाँ या ना?
है।
सबको भूख लगी है लगता है, किसी के मुंह से आवाज नहीं आ रहा है।
खाली थोड़ी जाएँगी।
हाँ कहाँ जाएँगे ब्रेक में?
आ सुसु करके आ जाएँगी यहीं पर।
ठीक है, चलेगा।
अभी एक सेशन और होगा।
जिस जिसको पानी उनी पीना
जाइए जिसको जाना हो जाइए उठो।
रुकिए रुकिए,
नहीं नहीं,
हो बाथरूम तो जाना हो जा सकता है फिर तुरंत आइएगा।
सुनो सुनो, एक पाँच मिनट का ब्रेक लेते हैं, दस मिनट, चलो दस मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर आके इसी को आगे और सीखेंगे, ठीक है?
ठीक है।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु।
अभी जो ये सीखने का मौका मिला है उसको खाली नहीं जाने देंगे, है ना?
धन्यवाद।
हम सब कुछ सीख।